दोस्तों ये जो laptop chargers होते हैं इनको खोलना भी एक अलग ही task होता है क्योंकि यहाँ पे ना ही इसमें कोई screws होते हैं ना ही ये brute force से खुलते हैं तो force लगाने का कोई फाइदा नहीं है तो आज इस charger को हम open करेंगे injection लगा के जी हाँ दोस्तों मैंने यह जो syringe है इसमें दवाई भर ली है तो इसको रख देते हैं यहाँ पे यह रही दवाई दोस्तों यह चीज क्या है और कहां पे मिलेगी यह मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो के उपर बने रहिए तो यह रही दवाई और यह र दोस्तो मैंने जो है ग्लाव स्पैन ली है और हमारे सर्जिकल टेबल के उपर एक पेपर बिछा लिया है हमारा पेशेंट बिल्कुल रेडी है तो आईए स्टार्ट करते हैं इंजेक्शन लगाना तो यहाँ पे जो चारजर पे आप यहाँ पे यह जो सीम देख रहे हैं यहाँ पे हमें यह जो दवाई है इसको लगाना है तो आईए स्टार्ट करते हैं लगाना इसको दोस्तो दवाई का असर होने में लगबग 5-10 मिनिट का समय लगता है तब तक हम discuss कर लेते हैं कि दवाई हमने लगाई क्या है तो जो चीज आप इस bottle में देख रहे हैं डरिये मत ये कोई दवाई नहीं है This is nothing but petrol वही petrol जो आपके scooter वगरे में डलता है regular petrol है हमने इस syringe का इस्तमाल किया है ताकि जो petrol है इसको इस seam में अच्छी तरह से लगाए जा सके तो आप देख सकते हैं इसमें जो है मैंने लगा दिया है और ये लगाने के बाद में हमें जो है 5 मिनित वेट करना है और ये charger आसानी से खुल जाएगा दोस्तो दवाई ने अपना जो असर है वो दिखा दिया है और जो laptop charger है उसको आपको इस तरह से पकड़ना है और इस तरह से धिरे-धिरे force लगाना है देखिए ये किस तरह से खुल रहा है तो इस तरह से ये open हो जाएगा अगर कोई इलाका रहे जाता है तो आप थोड़ा सा second dose दे सकते हैं आपके charger को तो यहां से जो है मैं थोड़ा सा और dose यहां पे लगा देता हूँ quantity काफी कम लगा नहीं है आपको ज़्यादा लगाने का कोई फाइदा नहीं है तो यह मैंने लगा दिया इस तरह से और यहां पे जो है थोड़ा सा बाकी था तो यह लगा दिया और अभी यह open हो जाएगा देखिए दोस्तों कितना easily यह open हो जाता है और अभी अब आपका जो charger है वो घर पे इस तरह से repair कर सकते हैं दोस्तों इस तरह के tricks अगर आपको देखना अच्छा लगता है तो नीचे जो description में playlist है playlist को जाके जरूर चेक किजिए तक क्यरए और वोगता है झाल